इतिहासिक और पारमपरीक नुर्थ आपको मंत्र मुग्ध कर देंगे तो चलिए सफर पर निकल पढ़ते हैं इस यात्रा में हम ओडिशा के विभिन्न पहलूं को जानेंगे सबसे पहले बात करते हैं ओडिशा के भूगोल की यह राज्य भारत के पूर्वी तट पर स्थित है और इसकी प्राकृतिक सुन्दर्ता अद्वितिये है ये राज्य भारत के पूर्वी तट पर बसा हुआ है यहां के समुद्र तट और हरियाली आपको एक अलग ही दुनिया में ले जाएंगे ओडिशा में कुल 30 जिले हैं हर जिले की अपनी विशेशता और सांस्कृतिक धरोहर है राज्य सभा की 10 और लोग सभा की 21 सीटे हैं ये राज्य की राजनीतिक संरचना को दर्शाती है और विधान सभा में 147 सीटे हैं यहां की राजनीति और प्रशासनिक व्यवस्था बहुत ही संगठित है पुराने जमाने में ओडिशा को कलिंग के नाम से जाना जाता था यह राज्य अपने एतिहासिक महत्व के लिए भी जाना जाता है कलिंग का एतिहास अशोग के समय से जुड़ा है जब कलिंग युद्ध हुआ था इस युद्ध ने अशोप के जीवन को बदल दिया और उन्हें बौध धर्म अपनाने के लिए प्रेरित किया चलिए अब बात करते हैं संस्कृती और त्योहारों की ओडिशा की संस्कृती बहुत ही रंगीन और विविद्टा पूर्ण है ओडिशा के प्रमुख त्योहार हैं रत यात्रा जो पुरी में बड़े धुंधाम से मनाई जाती है दुरगा पूजा और मकर संक्रामती भी यहां के प्रमुख त्योहारों में शामिल ही यह त्योहार यहां की सांस्कृतिक धरोहर को दर्शाते हैं यहां का लोक नृत्ति, ओडिसी, दुनिया भर में मशूर है इस नृत्ति की सुंदर्ता और भावनात्मक अभिव्यक्ती अद्वितिय है और खाने में पखाला भात जो गर्मियों में बहुत पसंद किया जाता है और दालमा बहुत ही पसंद किये जाते है ओडिशा का भोजन बहुत ही स्वादिश्ट और पॉष्टिक होता है ओडिशा के वन और वन्य जीवन भी बहुत अनोखे है सिमलीपाल नेशनल पार्क यहां का प्रमुक वन्य जीव अभयारण में है और चिलका लेक यहां के प्रमुक स्थल है यह जील प्रवासी पक्षों का स्वर्ग है चिलका लेक एशिया की सबसे बड़ी भारे पानी की जील है यहां की प्राकृतिक सुंदर्ता और जैग विविधूता अद्वितिये है ओडिशा की अर्थ व्यवस्था भी तेजी से बढ़ रही है यहां के उद्द्योग और व्यापार राज्य की आर्थिक प्रगती में महत्वपूर्ण भूने का निभाते हैं यहां के मुख्य उद्द्योग आयरन ओर, कोईला और बॉकसाइट माइनिंग है यह उद्द्योग राज्य की आर्थिक रीड है ओडिशा का लिट्रेसी रेट अब 73% के आसपास है शिक्षा के क्षेत्र में भी राज्य ने महत्वपूर्ण प्रगती की है अब बात करते हैं ओडिशा के प्रमुक मंदिरों और परियतें स्थलों है यहां के मंदिर और धार्मिक स्थल बहुत ही प्रसित है जगनात मंदिर, कोनार्ग सूर्य मंदिर और लिंगराज मंदिर कुछ प्रमुक मंदिर है यह मंदिर अपनी वास्तुकला और धार्मिक महत्व के लिए जाने जाते हैं पूरी का समुद्र तट भी एक प्रमुक परियतें स्थल है यहां की रेप और समद्र की लहरें आपको एक अग्वुत अनुहप देंगी और कोनार्थ का सूर्य मंदर युनस्को वर्ल्ड हेरिटिज साइट्स में शामिल है यह मंदर अपनी अग्वितिय वास्तिकला के लिए प्रसिद्ध है ओडिशा में और भी कई रोचक स्थल हैं जैसे उदैगिरी और हिंडगिरी गुपाई हैं जो प्राचीन काल की धरो हैं धॉली हिल्स और हीराकुन डैम ही यहां के ट्रमुक आकरशन है यहां के रंगमाटिया और पिपिली गाव अपने हैंडलूम और हस्त शिल्फ के लिए प्रसिद्ध है यहां के हस्त शिल्फ और कारीगरी अद्वितिय अगर आप कभी ओडिशा आएं तो यह सभी स्थल जरूर देखें यहां की यात्रा आपके जीवन का एक अविस्मरणिय अनुभव होगी यह राज्य अपनी पारंपरिक संस्कृति और आधुनिक विकास का एक पिहतरी निश्रण को यहां की जीवन शैली और संस्कृति आपको एक नया दृष्टि पूंट देए दोस्तों यह थी छोटी सी जलक ओडिशा के रंग विरंगे संसार की यहां के त्योहार और संस्कृतिक कारिकतर बहुत ही जीवन्त और रंगीन होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें हम्ने बाद ओडिशा की इस अद्भूत यात्रा में हमारे साथ बने रहने के लिए आपका पिंदे बाद है अगले वीडियो में फिर मिलेगा पूरी की रत यात्रा ओडिशा का सब्से महत्वपून और भव्य त्योहार है इस यात्रा में धव्वान जगन्ना बलभद्र और सुभद्रा के रधां को खींचा जाता है लाखों श्रधालों इस यात्रा में भागी उड़ी है और इसे देखने के लिए देश विदेश से लोगाते है यह त्योहार ओडिशा की सांस्कृतिक धरूहर का प्रभी है रत यात्रा के गव्वान पारंपरिक संभीत और मुर्फिका आयोजन होता है जो इस त्योहार को और भी खास बनाता है यह ओडिशा की सम्रिद्धी संस्कृति और परंपराओं का जीवन्त उदाहर है